सबी साथियों को मेरा नमश्कार आज मैं आपको Money Tree यानि की Money Plant के बारे में बताने जा रहे हूँ Money Plant, Money Tree के रूप में वास्तो और फंक्शी दोनों में ही बहुत इस्टेवाल किया जाता है घर में Prosperity, Money को attract करने वाले अगर कोई पौधों में सबसे आगी पौधा है तो वो होता है Money Plant Money Plant हुआ जिसको Money Tree बोलते हैं, Jate Plant को भी रखते हैं पर सबसे ज़्यादा आम तोर पे Money Plant हम यूज करते हैं Money Plant अगर सही जगे पर निश्चित सोच के साथ में रखा जाए, तो घर में हमेशा सस्थ और खुशाल सभी लोग रहते हैं घर में एक हरा पौदा होता है तो घर में सभी लोग Positive Energy का Flow बढ़ता है तो सस्थ और खुशाल तो रहते ही हैं लेकिन सही जगे पर रखा हुआ सही दिशा में रखा हुआ Money Plant आपकी Life में Prosperity को भी घीच कर लाता है तो आज मैं आपको वही बताने जा रही हूँ कि Money Plant आप कहां पर रखे और अगर जब आपने रखा है तो और किन-किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए Money Plant South East Direction हमारे जीवन में Prosperity, Wealth की Direction होती है Universal Wealth की Direction होती है South East Direction हमारा काम, धन्दा, Wealth, पैसा कितना होगा Saving कितनी होगी इन सारी चीज़ों को निधारित करती है South East जो element है South East Direction का जो element फांक्शुई के according होता है वो होता है Wood Wood यानि अगर वहाँ पर एक हरा पौधा रखा है तो यानि आपकी Prosperity और Growth को बढ़ाने का काम करता है तो जब आप पौधा रखें तो क्यों ना Money Plant रख दे वहीं पर तो Money Plant एक ऐसा पौधा है जिसको बहुत जादा ना तो रख रखाव की ज़रूरत है और वो पानी में भी रह सकता है मिट्टी में भी रह सकता है तो Money Plant को रखने के लिए जो सबसे अच्छी direction होती है वो होती है South East अपने घर के South East direction में रखते है South East यानि की दक्षर पूरव दिशा अब दक्षर पूरव दिशा आप अपने घर का डूड़ेंगे हो सकता है आपके उस घर में कुछ बना उस दिशा में कुछ बना हो जहांबरगी आप नहीं रख पा रहे है अगर नहीं रख पा रहे है तो आपको अपने Living Room के दक्षर पूरव पूरव दिशा में लोहां पर रख देना है Living Room का center देख लेँ से South East direction निकाल ले और South East direction में आपको रख देना है money plant, money plant अगर आप ये चाहते हैं कि मेरे career में growth हो मुझे career में बहुत सारी नई opportunities मिले, अगर सब कुछ block है, career में opportunities नहीं है, promotion नहीं हो रहा है तब फिर आपको money plant रख लेना चाहिए north direction में सबसे best जो direction है वो south east, second जो direction होती है वो होती है north तो ये दो दिशाएं हैं जहां पर कि आप money plant को रख सकते हैं और money plant को रखने के साथ ही कुछ चीजे और बताऊंगे जिनका आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए south east जो दिशा होती है अगर वास्तु के हिसाब से भी हम देखें तो भगवान गडेश की दिशा होती है प्लानेट वहां का वीनस होता है तो भगवान गडेश तो वैसे ही विगन हरता है तो यानि आपकी wealth में कोई विगन नहीं आने देंगे कोई blockage नहीं आने देंगे और वीनस प्लानेट आपको सुक समरती वैभव आपके जीवन में देती है तो अगर उस दिशा को आपने boost कर लिया तो समझ लीजे जीवन में किसी चीज की कमी नहीं रहेगी तो आपको money plant रखना है घर के south east direction में आप money plant भी रख लिया लेकिन रखकर उसे भूल नहीं जाना है money plant जब रखते हैं तो कुछ खास चीजों का आपको ध्यान भी रखना होता है जैसे की जब आपने money plant रखा है तो money plant हरा भरा रहना चाहिए सूखा हुआ money plant मतलब आपकी growth, prosperity, wealth को कम करता है वो अफसरों को कम करता है आपके जीवन में सुख सम्रद्दी के opportunities को कम करता है तो जब भी money plant रखें उसका रख रखाव करें, देख रेक उसकी करते रहें पते समय समय पे trim करते रहें, साफ सुथरा रखें पीला नहीं होना चाहिए जब भी घर में money plant यूँ इंडोर भी रखा ही जाता है पर आपको बीच बीच में फिल भी हर पौधे को धूब की भी जरूरत होती है सनलाइट की जरूरत होती है फ्रेश एर की जरूरत होती है तो बीच बीच में उसकी साफ सफाई करके एकाथ दिन के लिए उसको सनलाइट में भी रख दें ताकि पौधे को जो चीज़ें चाहिए वो सनलाइट से मिल जाएं तो आपको ध्यान रखना है कि पौधा पीला नहीं होना चाहिए कोई भी पत्ते उसके सूखे हुए नहीं होने चाहिए ये दो चीज़ों का खास खयाल रखना है आगे जब आपने मनी प्लांट लगाया है तो कभ मनी प्लांट आपने उस दिशा में लगाया यांई आपकी प्रॉस्परिटी को ग्रो कर रा है तो मनी प्लांट का एक पत्ता या एक डाल तोड़कर किसी और गाने के लिए दे देना यानी अपनी प्रॉस्परिटी में से थोड़ा सा सो शेर कर देना तो कौन share करना चाह lives हो अपनी prosperity को किसी के साथ share नहीं करना तो कभी भी जो भी आपने money plant लगाया है उसको किसी के साथ share ना करें बहुत सारे लोग बहुते हैं घर में तो बहुत लगा है फिर सब लोग इतने अमीर क्यों नहीं हो जाते सब लोग अमीर नहीं हो जाते क्योंकि उसके साथ intention नहीं जोड होती है जब आपकी सोच उसके साथ जुड़ेगी तब आपके लिए काम करना शुरू करेगा बहुत हो क्या तो मैंने देखा है तो मनी प्लांट कहां से आपको फाइदा देगा मनी प्लांट आपको नुकसान ही करेगा फाइदा नहीं देगा फाइदा देगा जब आप पहले आप सिक्हें तो त्सक्राइब हो आप की कोई विश बी लिखिए कंदinté कर रहा है उस विशन का मत्ती ड़िए वपर से मिट्टी डाली अब का पौधा तो यानि कि जो भागत का दें şöyle दों जो Nazim जैसे जैसे ऊपर बढ़ेगा, यानि जो नीचे आपकी prosperity दभी हुई है, आपकी savings दभी हुई है, उसको all grow करेगा, उसको growth देगा, तो ये भी आप money plant के साथ करेंगे, इसके अलावा money plant को जपी रखें red color के, कभी भी flower pot में नहीं लगाना है, दोनों अलग अलग चीज़ें, opposite चीज़ें हैं, तो money plant wood है, और red color fire है, तो लकडी को जलाने का काम क्या करता है, fire तुरंट जला देगा, यानि कि आपकी wealth को नुकसान होगा, तो wealth को नुकसान नहीं करना है, रेड कलर को, औरेंज कलर के pot को, flower pot को अवोइड करिए, पूरी तरहें, मेटल को अवोइड करिए, वहां का element जो है ना, वोड होता है, अगर कोई wooden आपके पास होता है ना, flower pot तो बहुत अच्छा है, आप wooden में लगा दीजिए, वोडन सबसे अच्छा होता है, और नहीं है, तो कम से कम red और orange तो आपको avoid करना ही करना चाहिए, तो आपको red color में नहीं लगाना, आपको kitchen में लगाना, मतलब कि fire, अगर south east आपकी kitchen पढ़ती है, तो आपको वहां पर नहीं लगा देना, क्योंकि kitchen मतलब fire वहां पर जादा होती है, तो आपको वहां भी नहीं लगाना, आपको living room के ही south east में लगा देना है, अच्छा है, इसके अलगा अस्त व्यस्त कभी भी नहीं रहना चाहिए, बहुत सारे मेरे लोगों को देखा, money plant तो लगा लिया, लेकिन money plant की जो पक्तिया है ना सब नीचे बिख्री हुए है, नीचे मतलब सारी डाल नीचे नीचे जा रही है, उनको पता ही नहीं है कि वह जमीन से, आस्मान से नीचे जमीन पर आ रहे है, उनकी growth आस्मान से नीचे आ रही है, नहीं करना ऐसा, जब money plant लगाएं तो उसको पूर अवेवस के तरीके से उसकी डाल को उसकी जो लकडिया रहें, उसको ऐसे घुमाते घुमाते उपर की तरफ लेके जाएं, कौन सा रिक्ती नीचे आना चाहता है, सभी रोग चाते हैं, उपर जाना, growth करना, prosperity सबकी life में आए, तो आपको क्या करना है, money plant को कोशिश करना है, कि पत्ते उपर की तरफ ही हमेशा जाएं, कभी भी नीचे ना जाएं, तो ये हैं साथियों कुछ ऐसी चीजें, जिनका अगर आपने खयाल रखा, तो अपनी life में money plant की मदद से आप बहुत सारी growth ला सकते हैं, prosperity को ला सकते हैं और money को attract करना शुरू कर सकते हैं, उमीद करती हूँ आप सभी लोग सही दिशा के हिसाब से घर में money plant रखेंगे, और money tree money plant आपके जीवन में खुशाली सुख सम्रद्धी भर देगा, अगले वीडियो में मैं शाली नी वर्मा, फिर से मिलूगी, नमस्ते